देखो भाई, जो एक्सपेंशन है हमारे पास, उसमें सबसे पहला क्या था अपने पास? लीनियर एक्सपेंशन, ठीक है, लीनियर एक्सपेंशन। तो लीनियर एक्सपेंशन में आपको बताया गया था कि L is equal to क्या होता है, L naught one plus alpha delta T, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा वाला एक्सपेंशन था वो क्या था? सरफेस एक्सपेंशन, यानी कि सुपरफिशियल एक्सपेंशन, ठीक है। सुपरफिशियल एक्सपेंशन जो होता है, यानी कि एरिया में एक्सपेंशन, इसके लिए क्या बताया गया था? A is equals to A naught, ठीक है, one plus beta delta T, यही बताया गया था। इसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आइसोट्रॉपिक मटेरियल हो, कैसा हो? आइसोट्रॉपिक मटेरियल के लिए, इसके लिए तो आप याद रखिएगा जो बीटा होता है वो टू अल्फा के बराबर होता है, ठीक है। बीटा किसके बराबर होता है? टू अल्फा के बराबर, क्योंकि उसका लेंथ और विड्थ दोनों ही बराबर ही, दोनों एक जैसे ही बढ़ते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करूं एनाइसोट्रॉपिक के लिए, एनाइसोट्रॉपिक मटेरियल के लिए, तो उसमें क्या देखा गया? एनाइसोट्रॉपिक मटेरियल में भाई बात ऐसी हो जाती है कि लेंथ और विड्थ दोनों का अलग-अलग तरीके से बढ़ता है, उन दोनों का बढ़ने का जो रेट होता है वो अलग-अलग होता है। तो उस केस में आप ए is equal to क्या लिखोगे? ए नॉट तो लिखोगे, वन प्लस, अब यहां पे आप बीटा जो है ना, बीटा को ऐसे लिखना, alpha x plus alpha y into का डेल्टा टी। मतलब जैसे मान लेते हैं एक्स हो गया लेंथ और वाई हो गया विड्थ, तो दोनों के अल्फा अगर अलग-अलग हुए, एनाइसोट्रॉपिक मटेरियल में दोनों के अल्फा अलग-अलग होते हैं, तो दोनों के, दोनों के अल्फा ऐड हो जाएंगे, alpha x plus alpha y. Isotropic में अल्फा एक्स और अल्फा वाई दोनों सेम थे, तो इसीलिए अल्फा प्लस अल्फा क्या हो जाता था? टू अल्फा। और इसी तरीके से थर्ड वन जो था वो कौन सा था तुम्हारे पास भाई? थर्ड वाला है, थर्ड एक्सपेंशन जो होता है वो होता है वॉल्यूम एक्सपेंशन। वॉल्यूम एक्सपेंशन जो है वो क्या होता है? V is equals to V naught one plus gamma delta T. ये होता है तुम्हारा V is equal to V naught one plus gamma delta T, ठीक है। इसमें गामा जो होता है वो होता है थ्री अल्फा। कब? जब कैसा मटेरियल हो? आइसोट्रॉपिक। और अगर आपका जो मटेरियल है वो आइसोट्रॉपिक नहीं है, मान लो मटेरियल तुम्हारा एनाइसोट्रॉपिक है, जो मटेरियल तुम्हारा वो कैसा है? एनाइसोट्रॉपिक है, तब तुम्हारा गामा क्या हो जाएगा? Alpha x plus alpha y plus alpha z. उस केस में तुम्हारा अल्फा हो जाएगा alpha x plus alpha y plus alpha z, ठीक है ना, क्योंकि मटेरियल कैसा है भाई? मटेरियल जो है वो एनाइसोट्रॉपिक है, तो लेंथ विड्थ हाइट सब अलग-अलग तरीके से बढ़ेंगे, ठीक है। और आइसोट्रॉपिक में सब एक, एक तरीके से बढ़ते हैं, एक ही जैसे एक ही रेट से बढ़ते हैं, क्योंकि अल्फा सेम होता है, और एनाइसोट्रॉपिक में अल्फा सेम नहीं होता। तो ये नोट कर लीजिए तीनों एक्सपेंशन। यहां से एक बात और समझ में आती है, अगर फॉर आइसोट्रॉपिक मटेरियल, अगर आपके पास मटेरियल कैसा है, आइसोट्रॉपिक है, तो Alpha ratio beta ratio gamma किसके बराबर आएगा? अल्फा को तो अल्फा ही मान लेंगे, बीटा हमारा किसके बराबर होता है? टू अल्फा, ठीक है, और गामा क्या होता है भाई? Three alpha. तो ये रेशियो कितना आ रहा है? One ratio two ratio three. Isotropic material के लिए अल्फा बीटा गामा का ratio one is to two is to three होता है, याद रखिएगा, ठीक है, इसे नोट कर लो सभी। देखो भाई एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो हमारे पास कि हमारे पास देखो एक कंटेनर है, ठीक है, ये देखिए ये मेरे पास एक कंटेनर है, ठीक, कंटेनर है उसमें एक लिक्विड भरा हुआ है। इसमें क्या भर दिया मैंने? देखो इसमें कंटेनर में मैंने भर दिया लिक्विड। अब थोड़ा ध्यान देना सभी, सुनो, इस कंटेनर में लिक्विड भरा हुआ है, ठीक, तो कंटेनर किसी सॉलिड से बना होगा जिसका वॉल्यूम एक्सपेंशन है गामा एस, और लिक्विड जो है उसका वॉल्यूम, वॉल्यूम एक्सपेंशन है गामा एल, ये मान लिया मैंने, ठीक है, ठीक है भाई, ये मान लिया गया है, ओके, बात समझ में आ रही है सभी को? अब सुनो मेरी बात ध्यान से। तो होता क्या है, जब हम कंटेनर को हीट करेंगे तो कंटेनर एक्सपेंड करेगा, लेकिन लिक्विड भी तो एक्सपेंड करेगा, ठीक है, लिक्विड भी तो एक्सपेंड करेगा ही करेगा, दोनों ही एक्सपेंड करते हैं। दुनिया में हर चीज एक्सपेंड करती है हीट करने पे, है कि नहीं है? हर चीज क्या करती है दुनिया में, हीट करने पे एक्सपेंड हो जाती है। तो भाई इस हिसाब से अगर हम देखें तो जो कंटेनर है तुम्हारे पास, कंटेनर ऐसे बढ़ेगा, V of solid is equal to क्या हो जाएगा, V naught of solid one plus gamma of solid delta T, ऐसे एक्सपेंड करेगा भाई। और इसी तरीके से लिक्विड की बात करूं तो वो क्या हो जाएगा, V naught of liquid one plus gamma liquid delta T. Concept ये है, अभी आ, फिलहाल मैं मान के चल रहा हूं कि मैंने पूरा भरा हुआ है, पूरा कंटेनर क्या कर दिया मैंने, ऊपर तक भर दिया, टॉप तक। तो इनिशियल वॉल्यूम तो दोनों सेम ही होने वाली है। अगर आपने पूरा टॉप तक भर दिया है तो दोनों वैल्यू क्या होने वाली है भाई, ये वाली जो वैल्यूज है दोनों ये सेम होने वाली हैं, ठीक है, क्योंकि इनिशियल वॉल्यूम होती है हीट करने से पहले की, ठीक। अब तो चेंज कितना आएगा, ठीक है, तो देखो चेंज कितना आएगा, बहुत सिंपल सी बात है, इसको समझने की कोशिश कीजिएगा आप लोग। चेंज जो है वो रिलेटिव टू चेंज जो है in the volume of liquid relative to container लेके चलते हैं। तो change in volume of liquid relative to container क्या हो जाएगा, V L minus V S, जो कि किसके बराबर हो जाएगा, इन दोनों को जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो मैंने बोला ये दोनों टर्म तो सेम ही है, तो अगर ये दोनों टर्म सेम है तो यहां पे आपके पास क्या बचना चाहिए, गामा Liquid minus gamma solid into का क्या बचेगा ओनली यहाँ पे, बाकी तो सब कैंसिल आउट हो जाएगा। भाई अगर आप देखो, सुनो बच्चों, देखो सुनो, अगर आप इसमें से इसको क्या करोगे, सब्ट्रैक्ट करोगे, इसमें से इसको अगर आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये वाले टर्म तो कैंसिल आउट हो जाएँगे दोनों, तो ये बचेगा आपके पास ओनली। अब यहाँ से देखो कुछ इंपॉर्टेंट केसेस हैं। अगर इफ गामा ऑफ लिक्विड ज्यादा हो जाए गामा ऑफ सॉलिड से, अगर इस क्वेश्चन में देखिए ध्यान से, अगर लिक्विड का गामा सॉलिड से ज्यादा हुआ तो क्या होगा? लिक्विड का जो गामा है वो सॉलिड से अगर ज्यादा हुआ तो लिक्विड ज्यादा तेजी से एक्सपेंड करेगा, और जो सॉलिड है यानी जो कंटेनर है वो उतना तेजी से एक्सपेंड, तो कंटेनर से लिक्विड बाहर नहीं आ जाएगा। समझ रहे हो बात को? देखो इस बात को समझो तुम लोग, सुनो मैं क्या कह रहा हूं। मैं कह रहा हूं कि भाई देखो इस क्वेश्चन में कि अगर लिक्विड का गामा ज्यादा है, लिक्विड का गामा अगर ज्यादा हो गया तो लिक्विड जल्दी से फैलेगा और कंटेनर उस रेट से नहीं फैल रहा है, लिक्विड तो रेस जीत जाएगा ना, तो लिक्विड क्या करेगा, लिक्विड तो एक्सपेंड कर करके बाहर करता करता गिर जाएगा नीचे, कंटेनर से निकलने लगेगा ना, यानी कि हाइट जो है कंटेनर लिक्विड बाहर आ जाएगा। और अगर ये कंटेनर पूरा भरा हुआ नहीं होता, पूरा भरा हुआ नहीं होता तो भी आप समझो, अगर ये कंटेनर पूरा भरा हुआ नहीं होता, आधा ही भरा होता, उस, उस, उस केस में भी ये कैंसिल आउट नहीं होते, लेकिन कहीं ना कहीं ये वाला टर्म तो रहता ही ना उसमें भी, उस एक्सप्रेशन में भी ये वाला टर्म तो कहीं ना कहीं आता ही आता ही आता है, सीधी सी बात है। तो इसी को बेस मानते हुए हम समझ सकते हैं कि अगर कंटेनर आधा भी भरा होता, यानी कि और या फिर पार्शियली भी अगर फिल्ड होता, उस केस में भी अगर ऐसा होता कि लिक्विड का गामा ज्यादा होता सॉलिड से, तो कंटेनर में जो लिक्विड है उसका हाइट राइज करता। क्या करता? राइज करता है ना। तो यानी यहाँ से दो बातें होती हैं, हाइट ऑफ लिक्विड क्या करेगा? राइज करेगा, हाइट ऑफ लिक्विड राइज करेगा, और अगर कंटेनर फुल्ली फिल्ड है तो गिर जाएगा, है ना। सीधी सी बात है, हाइट राइज करेगा, उसके बाद क्या करेगा भाई, उसके बाद वो गिर जाएगा, है नहीं। और अगर, अगर सॉलिड का गामा लिक्विड से ज्यादा हो जाए भाई तब क्या होगा? सॉलिड जो है यहाँ पे आप जो देख रहे हो सॉलिड, सॉलिड का अगर गामा ज्यादा हो जाए लिक्विड से तब क्या होगा? उस केस में क्या होगा? उस केस में सॉलिड ज्यादा तेजी से एक्सपेंड होगा तो कंटेनर ज्यादा एक्सपेंड करेगा। कंटेनर क्या करेगा? ज्यादा एक्सपेंड करेगा। तो कंटेनर ज्यादा एक्सपेंड करेगा, लेकिन लिक्विड के एक्सपेंशन का रेट स्लो है, तो हाइट क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। हाइट क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस केस में क्या हो जाएगा?
हाइट डाउन है कि नहीं है भाई? इस केस में हाइट वो डाउन हो जाएगा। तो समझ में आया आप लोगों को? हाँ, समझ में आया भाई सभी को? ठीक है ना? तो नोट कर लीजिए इसे। कई बार ना, कई बार हम इस चीज को, इस चीज को हम कई बार गामा एपेरेंट भी कह देते हैं। ये जो टर्म आप देख रहे हो ना, ये जो टर्म आप लोग देख रहे हैं, इसको कई बार गामा एपेरेंट भी कह लिया जाता है। क्या बोलते हैं? गामा एपेरेंट, ठीक है ना। ये, ये जो टर्म है ना बेटा, ये जो टर्म है, इसी को गामा एपेरेंट कह देते हैं हम लोग, जब हम कंटेनर प्लस लिक्विड को पूरा एक सिस्टम मान के चल रहे होते हैं तो। ठीक, नोट कर लीजिए इसे। देखो अब हम लोग देखने वाले हैं कि डेंसिटी पे क्या इफेक्ट पड़ता है हीट करने का, ठीक है ना। देखिए डेंसिटी जो होता है, जिसे हम रो से डिनोट करते हैं, ये किसके बराबर होता है भाई? Mass upon volume. तो अगर हम किसी बॉडी को हीट करते हैं, मास तो चेंज नहीं होगा, लेकिन वॉल्यूम तो चेंज होगा ना भाई, उसका वॉल्यूम चेंज होगा। तो वॉल्यूम कैसे चेंज होता है? देखिए आपको पता है ना कि we dash किसके बराबर होता है। We dash जो होता है वो होता है V naught one plus gamma delta T. इस बात से सभी एग्री करते हैं। अगर मैं इसको we not मान लेता हूं तो, तो ये तुम्हारा क्या हो गया, रो नॉट हो गया बेसिकली। तो रो क्या हो जाएगा, रो हो जाएगा एम अपॉन में we dash किसी भी टेम्परेचर टी पे, ठीक है। तो देखिए जरा सुनिएगा, तो यहां से रो जो है सो क्या आ जाएगा, एम अपॉन में वॉल्यूम की जगह मैं क्या पुट करने वाला हूं भाई, V naught one plus gamma delta T. Delta T क्या है बता देता हूं। यहां का टेम्परेचर मान लो टी नॉट रहा होगा, यहां का टेम्परेचर टी रहा होगा, तो जो आपका डेल्टा टी है बेसिकली वो क्या है, टी माइनस टी नॉट है, ठीक है ना। कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अब सुनिए ध्यान से सुनिए, तो mass upon volume, M upon में we not क्या है, रो नॉट है, तो मैं इस टर्म को रो नॉट लिख सकता हूं, लिख सकता हूं भाई। हम्म, तो रो is equal to क्या हो जाएगा, रो नॉट, और नीचे क्या आ जाएगा, one plus gamma delta T. तो यहां से एक बात पता चलती है हमें कि अगर आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो ये तो डेंसिटी कम हो जाएगी, बिल्कुल बहुत सही। टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो आज से याद रखिएगा, टेम्परेचर बढ़ाएंगे ना, देखिए ये सॉलिड और लिक्विड दोनों के लिए वैलिड है कि किसी सॉलिड और लिक्विड का अगर आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो उसका डेंसिटी क्या हो जाएगा भाई, कम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो डेंसिटी क्या हो जाएगा, हम्म, ओके। देखो भाई थ्रस्ट पे टेम्परेचर के घटाने और बढ़ाने का क्या फर्क पड़ता है ये देखते हैं। तो आपको पता है कि जो थ्रस्ट होता है बेसिकली वो किसके बराबर होता है, वो है we sigma जी, ठीक।
तो किसी टेम्परेचर टी डैश पे, मतलब आपने टेम्परेचर जब एलिवेट कर दिया, बढ़ा दिया जब आपने टेम्परेचर, तो नया थ्रस्ट क्या हो जाएगा भैया? We dash sigma जी। मान लेते हैं ये इनिशियल वॉल्यूम we not था, हम्म, तो अब आप, अ, सिग्मा भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि देखिए टेम्परेचर आप बढ़ाएँगे तो डेंसिटी भी चेंज होता है। डेंसिटी के चेंज होने का लॉ क्या रहेगा? Sigma is equals to sigma naught और नीचे one plus gamma of liquid delta T. अभी अभी पीछे बताया था ना, डेंसिटी ऐसे ही तो बदलता है किसी सॉलिड और लिक्विड का, इसी लॉ से बदलता है। तो उस हिसाब से जो आपका जो टी एच डैश है, तो T H dash upon T H किसके बराबर हो जाएगा? We dash. We dash क्या हो जाएगा भाई? We not one plus gamma of solid into का डेल्टा टी। ठीक, सिग्मा डैश की वैल्यू आपको क्या मिली है? सिग्मा नॉट, ठीक है ना, यानी जो इनिशियल सिग्मा था, और नीचे one plus gamma liquid delta T, ठीक है ना, और साथ में क्या रहेगा? जी। जी कहां रहेगा भाई? जी तो ऊपर रहेगा, और नीचे टी एच। थ्रस्ट क्या होगा? इनिशियल, अ, we not, sigma को एक काम करो सिग्मा नॉट मान लो, क्योंकि मैंने यहां भी सिग्मा नॉट माना हुआ है ना, तो sigma V naught sigma naught और साथ में क्या आएगा बच्चे? जी। देखो बच्चों सुनो, V naught sigma naught G से V naught sigma naught G काट दो, तो टी एच डैश अपॉन में टी एच किसके बराबर आ गया आपका? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है, इसे याद रखिएगा। तो इस तरीके से आपका थ्रस्ट भी क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा, यानी कि जो नया वाला थ्रस्ट होगा वो इतना टाइम्स क्या होगा पुराने वाले थ्रस्ट के। बात समझ में आई सभी को? ठीक है, इन दोनों को जब हमने डिवाइड किया तो यहां से रिलेशन मिल गया हमें भाई। ठीक है, इस थ्रस्ट को इधर भेज दोगे तो रिलेशन नहीं आ जाएगा कि जो न्यू थ्रस्ट है वो इतना टाइम ज्यादा या कम होगा किससे? इस वाले से। ठीक है भाई, रेशियो निकालने का ही तो फायदा होता है। बस याद क्या रखना है कि इनिशियल थ्रस्ट क्या था? We naught sigma naught G. Initial density sigma naught मान लीजिए, क्योंकि मैंने यहां भी सिग्मा नॉट माना हुआ है। ठीक है, सिग्मा नॉट मानना थोड़ा स्टैंडर्ड रहता है, ठीक है ना। तो we not sigma naught जी और यहाँ पे भी इसीलिए वैल्यू पुट करिए। ठीक है, तो बात समझ में आ गई सभी को क्या बोल रहा हूं मैं? इसे नोट कर लीजिए। ये है variation ofThrust with temperature, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है, नोट करो। तो ये मेरे पास एक रॉड है जिसको मैंने फिक्स किया है बहुत अच्छे से यहाँ पे, जिसका लीनियर कोएफिशिएंट है अल्फा और इनिशियल लेंथ है इसका एल नॉट। इसका इनिशियल लेंथ कितना है? एल नॉट है। सुनो, तो जब मैं टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो ये एक्सपेंड करेगा बेटा, क्या करेगा ये? एक्सपेंड करेगा। तो ये इधर पे भी फोर्स मारेगा, इधर भी क्या करेगा? फोर्स करेगा, दोनों तरफ फोर्स करेगा ना भाई, दोनों तरफ फोर्स लगाएगा ये। बात समझ में आई? तो, तो यानी कि मैं कह सकता हूं कि इस पॉइंट पे भी कुछ ना कुछ प्रेशर आएगा, इस पॉइंट पे भी कुछ ना कुछ प्रेशर आएगा, क्योंकि फोर्स है। और जब किसी चीज को हीट करते हैं तो उसमें स्ट्रेस भी डेवलप होता है ना, थर्मल स्ट्रेस भी तो डेवलप होगा इसके अंदर, होगा कि नहीं होगा भाई? होगा ना। हम्म, तो सुनिए, तो आप सभी को पता है कि लेंथ कैसे बढ़ता है, L is equal to L naught one plus alpha delta T. Length तो ऐसे ही बढ़ता है किसी भी चीज का, एल इज इक्वल टू क्या होता है, L naught one plus alpha delta T. तो यहां से एल इज इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, L naught plus L naught alpha delta T. तो यहां से देखिए L minus L naught is equal to क्या आ गया, L naught alpha delta T आ गया। ये एल माइनस एल नॉट क्या है भाई, डेल्टा एल, यानी कि चेंज इन लेंथ। तो change in length is equal to क्या आ गया भाई, L naught alpha delta T. यहां से delta L upon L naught is equal to क्या आ गया, change in length upon original length. इसी को तो कहते हैं स्ट्रेन। इसको क्या बोलते हैं भाई, इसको कहते हैं हम लोग strain, change in length with respect to the original length. इसे हम क्या बोलते हैं भाई, इसे हम कहते हैं स्ट्रेन। क्या बोलते हैं, स्ट्रेन, ठीक है। और क्योंकि यहां पे अल्फा भी इंक्लूडेड है तो इसीलिए बोलेंगे थर्मल स्ट्रेन। क्या बोलेंगे इसे, थर्मल स्ट्रेन है ये। तो ये जो, ये जो टर्म है ये क्या है, थर्मल स्ट्रेन है। तो delta L by L naught equal to क्या आ गया, अल्फा डेल्टा टी, ये हो गया इसका थर्मल स्ट्रेन, ठीक। हम्म, इतना थर्मल स्ट्रेन होना चाहिए था। बात समझ में आ रही है? अगर कोई रॉड ही है, सपोज कोई रॉड है, वो फ्री है, मान लो यहाँ नहीं, ऐसे ऐसे नहीं है, वो फ्री है, तो एक्सपेंड तो करता है ना, तो लेंथ में चेंज आता ना भाई। तो change in length upon original length क्या होता है, थर्मल स्ट्रेन हो जाता तुम्हारा, हो जाता कि नहीं हो जाता, थर्मल स्ट्रेन हो जाता भाई, सिंपल सी बात है। अच्छा, स्ट्रेस जो होता है, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन किसके बराबर होता है? सॉरी, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, हाँ यहां पे ये मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी के बराबर होता है, तो यहां पे गामा के बराबर हो जाएगा ये। तो गामा is equal to क्या होता है, स्ट्रेस अपॉन, अच्छा यहां भी दोबारा लिख दिया मैंने, ओके कोई बात नहीं, नहीं बहुत कुछ हो जाएगा। देखो स्ट्रेन होगा तो gamma is equal to stress upon strain. तो यहां से स्ट्रेस जो है वो किसके बराबर आ रहा है, गामा इंटू स्ट्रेन के बराबर आ रहा है। आ रहा है कि नहीं आ रहा है भाई? स्ट्रेस जो हम देखेंगे यहां पे, तो स्ट्रेस किसके बराबर है, गामा इंटू स्ट्रेन के बराबर आ रहा है। देख रहे हो ना सभी भाई, स्ट्रेस आ रहा है गामा इंटू स्ट्रेन, ठीक। तो अगर स्ट्रेन पता है मुझे तो स्ट्रेस तो अपने आप ही पता चल जाएगा। तो स्ट्रेस किसके बराबर हो जाएगा भाई यहां से, गामा इंटू स्ट्रेन यानी गामा अल्फा डेल्टा टी। हम्म, और अगर मैं चाहता कि ये जो फोर्स लग रहा है यहां पे, ये जो इस इन पॉइंट्स पे जो फोर्स लग रहा है वो फोर्स कितना है, वो भी फाइंड आउट कर सकते थे। देखिए स्ट्रेस किसके बराबर हो जाता? फोर्स अपॉन एरिया। और स्ट्रेस की वैल्यू किसके बराबर है यहां पे? गामा अल्फा डेल्टा टी। यही हमारा किसके बराबर होता? तो यहां से फोर्स किसके बराबर आ जाता? Gamma alpha delta T into area. क्या कोई दिक्कत? इजी है। तो यहां से आपका फोर्स किसके बराबर आता? Gamma alpha delta T into area के बराबर आ जाता, सिंपल। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इसमें, ये तो सिंपल सी बात है। समझ गए सभी? बताओ आया समझ में? नोट कीजिए।